तो जैसा कि फ्रेंड आ चुके हैं अपने ब्लॉगर के वेबसाइट पर अभी हम मीजर से आप एक ब्लॉग क्रियेट करेंगे यह कैसे क्रियेट करना मैं आपको बता देता हूँ क्रियेट करने से पहले हमें 2 चीज की जरूवत पड़ेगी मैं आपको बता दू एक सबसे पहले आपके टाइटल की जरूर पड़े ज़रुक्त तो मैं आपको यह डेमो दे रहो तो मैं XYZ कोई भी ब्लॉग एड्रेस सेलेक्ट कर लोंगा तो मैं बता देता हूँ कैसे बनाते है तो फ्रेंट्स जाने से पहले में चीज बता दे जिसमें भी मेरी YouTube चैनल को सस्क्राइब नहीं किया वो सस्क्राइब कर देना यह वीडियो को देना और कमेंट करना जरूब कि आपको यह वीडियो कैसे लगी कि मैं और इंट्रेस्टिंग वीडियो ला सकूँ तो जाने से पहले चल शुरुवात करने से पहले पहले बता दूँ तो आपको वेबसाइड या ब्लॉग क्रेट करने के लिए आपको जाना पड़ेगा यह मैंने और डी बहुत साथ यह ब्लॉग कर चुक है इसके होज़े से मेरे को ऐसा दिखा रहा है थोड़ा हम वो करेंगे फिर उपर निव ब्लॉग लिखा है निव ब्लॉग पर जाने के बाद आपको टाइटल डालना है एड्रेस डालना हम ता टाइप कर लेते हैं अब आगे बढ़ते हैं जो जैसा कि आपने देखा ब्लॉग एड्रेस वाल्योबल नहीं है इसमें कुछ चेंजेस करते हैं और यह ब्लॉग एड्रेस वैल्योबल एड्र तो अभी कॉस्टम टेंप्लेट लेके हम इसे क्रिएट ब्लॉग क्लिक कर देते हैं और यह हमारा क्रिएट हो चुका है अभी एक आपको अभी नॉटिफिकेशन आ जाएगा जैसा कि आप देख सकते हमारा यह ब्लॉग रेट हो चुका है तो चलिए अभी इसे हम कॉस्टमाइजेशन करते हैं खर्द्ज सकते हमें आपको तेमपलेट डालना करहा है और अगले वीडियो मिए आपको टेंपलेट कस्टमाईजिशन दालना करी ब्लॉग को प्रेट अ बताऊंगा हां जैसा कि आप दीख सकते इधर मैने क्ल्क किया जो जो step में दर्स करो वह step आपको करने का यह यह blogger की में कुछ changes के आपने उसमें यह 2019 का ब्लॉग है तो आपको जैसा मैं बता रो, नहीं क्ल्क करने का है आपको 3.00 पर क्लिक anonymous इस आपको backup पे जाने का है बैकप पे जाने के बाद आपको यह बोलेगा कि l में अपलोड कर दिया है तो आप निचे ब्लाग कर दिखता रहा है रिस्टोरिंग तो और आपको मैसेज कुछ लिख आ रहा है रिस्टोर रिस्टोरेट सक्सेस्पुल दी तो मैं आपको भी नहीं जशे या ब्लॉक खोल के दिखा देता हो निव टैर्मे की कैसा लगेगा तो बच्चा दिये तो फ्रैंस अभी इसमें कुछ चेंजेस करने का है मैं बता देता हूँ कौन सा चेंजेस करने का है आप देख लीजिए तो आज आते हम अपना डैशबोर पर फिर से डैशबोर पर डैशबोर पर आने के बाद हम क्लिक करते है और मोबाल सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आ बिखा देते आपको को तो जैसा की हमने विवुजिट कर लिया इस इसह ऐस कर देते इक डोब से जक्श कर देते कि तो आप हाई समद्छिंट बोस्टब चाटन ज़रेश कर देते उस डोला यां है या यह रहेश हो गया दोस्तों तो देख सकते हैं हमारा website कितना कितना अच्छा दीख रहा है तो इसका आगे का customization कैसे करने को मैं आपको बताओ में next वीडियो में लेकिन अभी के लिए इतना एक फिल्म लेंगे मेरे अगले वीडियो में तो जाने से पहले में बता दो जिसने भी हमारा YouTube चैनल सस्क्राइब और सस्क्राइब कर देना ये वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट जरूर करना कि आपको ये वीडियो कैसे पसंद आए